बहुत बहुत नमस्कार है सभी को। आज जैसे कि आप मेरे पीछे देखते हैं कि मैं एक डिफरेंस लेके आया हूँ रायट और affray के बीच में। ऐसे ही बहुत सारे डिफरेंसेस हैं हमारी आईपीसी में और बहुत सारे माइनर एक्ट्स के अंदर, या फिर कह ले तो लोकल एक्ट्स के अंदर। ये सारे डिफरेंसेस हम आपको इस चैनल पे कवर कराने वाले हैं। ये मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। आप RJS का मेंस देखिए और कोई और मेंस देख लीजिए किसी भी स्टेट का, तो वहाँ पर आपको ये सारे डिफरेंसेस मिलेंगे। जैसे कि कॉमन इंटेंशन, कॉमन ऑब्जेक्ट में क्या डिफरेंस है, ये पूछा जाता है अक्सर RJS के मेंस के अंदर या और दूसरे जुडिशियल प्रोग्राम्स के अंदर, एग्जामिनेशन के अंदर, जहां पर आपको इनकी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। हम अक्सर जब भी एग्जाम में बैठते हैं हमें लगता है कि हमारे सामने कोई भी डिफरेंस आएगा हम कर लेंगे, पर हम सेक्शन यानी कि प्रोविजन के अलावा और डेफिनेशन के अलावा तीसरा डिफरेंस नहीं सोच पाते। वहाँ पर इतना ज़्यादा समय हमारे पास में नहीं होता कि हम ये सारे डिफरेंसेस मन में फ्रेम कर लें वहाँ पर बैठ के और वो डिफरेंसेस बना लें। अगर हमने कर भी लिया तो बहुत सारा समय हम मेन्स में लूज़ कर देंगे। तो ऐसी गलती नहीं करनी है। ज़्यादा से ज़्यादा डिफरेंसेस जो हमसे कवर हो सकते हैं हम वो कवर करेंगे। और इसके लिए आपको क्या करना है, आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि ऐसी नोटिफिकेशंस आपसे चूके ना। तो चलिए आज हम सबसे पहले समझते हैं कि रायट और affray ये दोनों आईपीसी के टर्म हैं, यानी कि बलवा और दंगा, इसमें क्या अंतर है। अब कई लोग सोच रहे होंगे कि मैंने गलत शब्द लिख दिया, क्योंकि रायट का लोगों ने यही वर्ड सुना है कि रायट का मतलब ही तो दंगा होता है सर। तो रायट का मतलब दंगा नहीं होता दोस्तों, रायट का मतलब होता है बलवा। आप आईपीसी की बेर एक्ट अगर खोलेंगे या हिंदी मीडियम से जो होंगे उन्हें बिल्कुल क्लियर पता होगा कि रायट का मतलब होता है बलवा और affray का मतलब होता है दंगा। ठीक है, ये दोनों डिफरेंसेस, ये शब्दों के डिफरेंसेस आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए। और अगर पहले से पता था तो बहुत अच्छी बात है, थम्स अप है इस बात को, पर फिर भी नहीं पता था तो आप लोग आगे मेरे साथ जुड़े रहिए। अब जैसे कि हम देखते हैं एक पिक्चर इसके पीछे, तो मैं एग्जाम्पल समझाऊंगा और उसके बाद डिफरेंसेस लिखवाऊंगा। आप यहां से उस कंटेंट को उतारिए, अपनी नोट्स के अंदर लिखिए और याद करिए। सबसे पहले रायट्स, तो रायट्स यानी कि बलवा, इतना मैंने आपको समझाया था। अब देखिए यहां पर काफी सारे लोग हैं, तो एक क्वालिफिकेशन है कि अगर रायट का केस होना है या रायट के चार्जेस फ्रेम करने हैं तो 5 या उससे ज्यादा लोगों की जरूरत पड़ती है। तो सबसे पहली चीज आपको देख के पीछे पता चल रहा होगा, अगर ये कहीं पर भी रायट है यानी कि बलवा है तो यहां पर 5 से ज्यादा लोग चाहिए, तब रायट होगा। और इसकी डेफिनेशन है section 141 के अंदर हमारी अनलॉफुल असेंबली की। ठीक है, तो अनलॉफुल असेंबली की जो 5 चीजें होती हैं जो वहां पर दे रखी हैं, उनमें से एक भी क्वालिफिकेशन अगर पूरी हो जाती है तो फिर वो रायट में तब्दीली हो जाती है उसकी। पर एक और चीज़ है जो आगे मैं आपको डिफरेंसेस में बताऊंगा कि वो ऐसे कैसे रायट हो सकता है। अब आपको इतना समझना है स्टार्टिंग के अंदर कि रायट का मीनिंग है कि 5 से ज़्यादा लोग या तो 5 लोग अगर मिलके फिजिकल वायलेंस या कोई भी फोर्स यूज कर रहे हैं किसी के प्रति भी, तो वो रायट कहलाएगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़ affray. अब मान लीजिए कि ये एग्जाम्पल के तौर पे मुंबई शहर में बहुत ट्रैफिक रहता है, बेंगलुरु में भी बहुत ट्रैफिक है, हम मुंबई शहर का एग्जाम्पल लेते हैं। तो मुंबई शहर में बहुत ट्रैफिक था, वहां पर ट्रैफिक के अंदर एक गाड़ी ने दूसरी गाड़ी को पीछे से टक्कर मार दी।
अब वहाँ पर दोनों ड्राइवर्स आपस में उतर गए और मारपीट करने लगे, तो ये होता है affray, समझे, ये होता है दंगा। यहाँ पर दो या दो से ज़्यादा लोग, इतनी क्वालिफिकेशन चाहिए कि अगर है तो हम मानेंगे कि वो affray है। क्लियर हो गया इतनी बात? दंगा और बलवा दोनों में ये अंतर है। अब आप सोच रहे हैं कि सिर्फ सर नंबर्स के अंतर से हम ये कैसे क्लियर कर लें कि ये दंगा है और ये affray है। आपने कह दिया नंबर्स 2 या 5, तो इससे चलो ये पता चल जाता है कि ये है, तो हम वहां सर गिनने थोड़ी बैठेंगे। तो आगे आइए कि बताते हैं डिफरेंसेस पे आके कि क्या है। पर पहले आप देखिए कि आज तक यानी कि इंडिया में जो रायट्स काफ़ी ज़्यादा फेमस हुए, यानी कि गलत बात है पर फिर भी फेमस हुए, और ये जो चीज़ें हैं ये हिस्ट्री में कभी नहीं भूली जा सकती, ये लिखी गई हैं कि ये जो दंगे, ये जो बलवा हुआ था, मुंह से शब्द रायट्स की जगह देख लिया हमसे भी दंगा निकलता, तो बलवा हुआ था। Bharuch riots, Nagpur riots, Ramnath riots, Calcutta riots, Ranchi के अंदर जो रायट्स हुए थे, ऐसे अलीगढ़ रायट्स, बहुत सारे दंगे हुए हैं भारत के अंदर, बलवा हुआ है भारत के अंदर। और वहाँ पर जो रायट्स हुए हैं उनमें से ये जो रायट्स थे इनको कभी भी मिटाया नहीं जा सकता हिस्ट्री से। तो आइए अब हम डिफरेंसेस पे आते हैं कि डिफरेंसेस क्या है। तो डिफरेंसेस सबसे पहले affray यानी कि दंगा और रायट यानी कि बलवा, समझाया था स्टार्टिंग में। अब देखिए section 159 ipc, affray कहां पर प्रोविजन है, सेक्शन है ipc के अंदर 159 में है, याद करिए 159 में दे रखा है, और ये दे रखा है 146 में रायट, इसकी डेफिनेशन भी वहां है। तो इनके प्रोविजंस दे रखे हैं 159 और 146। पहला डिफरेंस हमें मेंस के अंदर यही लिखना है कि प्रोविजन कहाँ है, और अगर आप इस तरीके से लिखेंगे तो ज़्यादा नंबर्स मिलने के चांसेस हैं, क्योंकि आप बेसिस बता रहे हैं कि किस बेसिस पे मैं यहाँ डिफरेंसेस बना रहा हूँ। पहली चीज़ क्लियर हो गई। दूसरी चीज़ जो कि मैंने आपको बता दी, दो या दो से ज़्यादा लोग अगर मिलके आपस में लड़ाई झगड़ा करते हैं तो वो affray है, और 5 या 5 से ज़्यादा लोग मिलके अगर कल को कोई भी ऐसा काम करते हैं जिसमें 5 या 5 से ज़्यादा लोग थे तो वो क्या है, वो है हमारा रायट। अभी भी डिफरेंस यही लग रहा है कि सिर्फ 2 या 5 के डिफरेंस है सर, कैसे क्लियर कर ले। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर कॉमन ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती है affray के अंदर। ये सिंपलर फॉर्म है, ये थोड़ी लाइटर फॉर्म है, यहाँ पर कॉमन ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए। पर रायट के अंदर कॉमन ऑब्जेक्ट चाहिए। कि इसका मतलब है, आपने कॉमन इंटेंशन देखा होगा section 34 ipc में बोला गया है, और ये हमारा जो है कॉमन ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर रहा है। तो इनमें अंतर क्या है? जैसे कॉमन ऑब्जेक्ट ये है कि जो लोग मिलकर रायट कर रहे हैं उनका पहले से कोई प्रायर माइंड नहीं था कि हमको ये काम करना है। 10 लोग किसी और चीज़ से ऑफेंड हो गए, 10 लोग किसी और चीज़ से ऑफेंड हो गए, और आपस में मिलकर किसी तीसरे ग्रुप के खिलाफ उन लोगों ने रायट कर दिए। तो सब 10, इधर वाले 10 लोग और इधर वाले 10 लोगों ने पहले से मीटिंग नहीं करी थी कि कल हम ये काम करने वाले, मिले और उन्हें पता चला कि कॉमन ऑब्जेक्ट है, हम लोगों को जो काम करना है वो सेम है, तो ये सब साथ होके किसी तीसरे ग्रुप के लिए ये काम करने लगे अपोजिट में, यानी कि उनके अगेंस्ट ये काम करने लगे।
तो कॉमन ऑब्जेक्ट की जरूरत यहां पर पूरी पूरी है। अगर कॉमन ऑब्जेक्ट नहीं है तो फिर रायट नहीं हो सकता। बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है ये, तो लिखना ही है एग्जाम के अंदर। Affray may arise even by an innocent object, कोई इनोसेंट ऑब्जेक्ट हुआ तो भी एफरे हो सकता है, पर यहां पर रायट जो है उसके पांचों ऑब्जेक्ट्स, यानी कि 141 के अंदर जो पांचों ऑब्जेक्ट दे रखे हैं section 141 IPC में, अगर वो सेटिस्फाइड नहीं है कभी रायट नहीं होगा। उनमें से एक चीज़ सेटिस्फाई होनी चाहिए, क्रिमिनल फोर्स सरकार के खिलाफ या फिर कोई चीज़, ट्रेसपास, क्रिमिनल, वो बहुत सारी चीज़ें दे रखी है आपको, आपको वहाँ पर उस सेक्शन में मिल जाएगी। ठीक है, अब ट्रेसपास वहाँ है या नहीं है ये आपको देखना है। तो जो पांचों चीज़ें हैं वो है हमारी 141 IPC के अंदर। इतना क्लियर हुआ। अब देखिए लायबिलिटी क्या होगी कि जो लोग उस एफरे में इंक्लूडेड होंगे सिर्फ उन पर ही चार्जेस लगेंगे, किसके, 159 IPC के, ठीक है, एफरे के। और यहां पर यह है कि हर मेंबर जो भी इंक्लूडेड है उसने कुछ किया है नहीं किया है, वो घर भी भले ही बैठा है पर उसका कोई ना कोई शेयर था उस काम के अंदर, तो वो वहां पर पनिशेबल है, उसको भी रायट के चार्जेस फेस करने पड़ेंगे। अब फोर्स और वायलेंस की बात आ रही है कि फोर्स और वायलेंस दोनों में यूज होना तो जरूरी है ना सर, कि रायट में भी और हमारे एफरे के अंदर भी, कि नहीं। यहां पर कल को अगर फोर्स और वायलेंस यूज नहीं होता, सिर्फ बातचीत हो गई, उसमें आपस में लोग दो लोग झगड़ लिए, तो फिर वो माना जाएगा कि एफरे ही है। वहां पर जरूरी नहीं है कि फोर्स और वायलेंस किसी तरीके का यूज हो, पर यहाँ पूरी मैंडेटरी चीज़ है कि फोर्स और वायलेंस यूज नहीं होगा तो हम तो रायट नहीं मानेंगे। तो रायट के अंदर फोर्स और वायलेंस जरूरी है, ठीक है। अब पनिशमेंट से आप लोग समझ जाएंगे कि ये छोटी चीज़ है पर ये बहुत बड़ी चीज़ है। यहाँ पर एक महीने की ही सजा है या फिर 100 रुपए का जुर्माना, 100 रुपए या फिर दोनों। और यहाँ पर रायट के अंदर 2 साल का जुर्माना है या फिर फाइन। फाइन की कोई लिमिट नहीं है, जितना ज़्यादा डैमेज होगा सोसाइटी को, पब्लिक प्रॉपर्टीज़ को, वहाँ उतना ही माना जाएगा कि वो फाइन देना पड़ेगा। तो 2 साल या सिर्फ फाइन या बोथ। तो आप देखिए कि कहाँ एक महीना और कहाँ 24 महीने। तो यही वाली बात है, मैंने यहाँ लिखा है कि लेस सीरियस होता है ये नेचर के अंदर और ये मोर सीरियस होता है नेचर में। ये सारे डिफरेंसेस हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको और कोई भी डिफरेंस मिलता है तो आप वो डिफरेंस कर सकते हैं। एक और डिफरेंस ये भी होता है कि ये पब्लिक प्लेस पर ही होना चाहिए एफरे, जैसे रोड पे, किसी पार्क के अंदर। रायट का चलता है, पब्लिक प्लेस हो या प्राइवेट प्लेस हो, हुआ है तो भी चलेगा। यहाँ पर पब्लिक प्लेस होनी चाहिए, ये भी एक डिफरेंस है। ऐसे बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। जितने नंबर का क्वेश्चन है आपको जितने ज़्यादा याद हो सकते हैं आप उतने ज़्यादा याद करिए और एग्जाम में भर भर के आंसर लिख के आइए। ऐसे डिफरेंसेस की सीरीज हम आगे इस चैनल पे कवर करते रहेंगे। हाल ही में हम आगे MCQs, topic wise MCQs, जो भी में हमारे प्री के पेपर्स होते हैं IPC, CrPC, कोई माइनर लॉ किसी भी जुडिशरी के अंदर, उन सबकी चैप्टर वाइज MCQs की सीरीज़ में लेके आने वाला हूँ इसी चैनल के ऊपर। तो इसके लिए आप लोगों को पता है क्या करना है, एक नोट्स की कॉपी बनानी है, यहाँ से नोट्स बनाने हैं। दूसरी चीज़ आप लोगों को क्या करनी है कि आप लोगों को जिस दिन भी वो क्लास हो उस दिन उसे देखना है। अगर किसी सिचुएशन की वजह से आप दूसरे दिन देख रहे देखिए, पर चीज़ों को पाइल ऑन मत होने दीजिए कि 10 दिन की क्लास में एक ही दिन में बैठ के देख लूँगा, ऐसा इम्पॉसिबल है, किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है। और अगर कोई व्यक्ति ऐसा कर रहा है तो वो परेशानी में आएगा, उसको चीज़ें याद नहीं होंगी। अंत में मैं आपसे सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि आप एंड तक जुड़े रहे, उसके लिए बिल्कुल धन्यवाद है आप सभी को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.